हे हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। वैसे ये रेसिपी जो है ना, ये व्रत की रेसिपी है, पर आप चाहे तो नॉर्मल डेज़ पे भी इसे एज अ सब्ज़ी बना के खा सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ज़ीरा वाले आलू, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। वैसे इस रेसिपी को मैंने व्रत के लिए बनाया है तो बहुत कम चीज़ें मैंने इसमें ऐड की हैं। तो अगर आप नॉर्मल डेज़ में सब्ज़ी की तरह बनाना चाहते हैं तो आप इसमें बहुत और कुछ चीज़ें ऐड करके बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये ज़ीरा वाले आलू बनाने के लिए मैंने आधा किलो आलू लिया था, जिसे मैंने तीन सीटी आने तक पका लिया है और आलू को थोड़ा मैंने ठंडा कर लिया है। तो यहाँ पे आलू जो है क्वांटिटी में सात से आठ मीडियम साइज़ के आलू हैं, इसके छिलके मैंने हटा लिए हैं और आलूओं को मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर ले रही हूँ। तो ये जीरा वाले आलू बनाने के लिए ना हमें आलूओं को कट करना है, हाथों से मैश नहीं करना है, तभी आलू हमारे अच्छे बनेंगे। अब यहाँ पे मैंने काली मिर्च, ज़ीरा, नमक और मूंगफली के दाने, ये सारी चीज़ें जो मैं रखी रहती हूँ, ये मैंने निकाल के अपने किचन काउंटर पे, किचन काउंटर पे रख लिया है ताकि मेरा काम इजी हो जाए। यहाँ पे मैंने दो चम्मच मूंगफली के दाने पैन में डाला है और इसे ड्राई रोस्ट करना है, बिना तेल वगैरह डाले हमें हल्का सा इसे भून लेना है। और जब मूंगफली के दाने अच्छे से रोस्ट हो जाए ना तो हम इसे निकाल करके एक प्लेट में साइड में रख देंगे। अब सेम पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच डाला है ज़ीरा और इसके साथ में मैंने एक छोटा चम्मच डाला है काली मिर्च। तो यहाँ पे जो काली मिर्च अगर आपके पास पाउडर हो तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर जो ये फ्रेश वाली काली मिर्च होती है ना, जब इसे हम ग्राइंड करते हैं तो इसका फ्लेवर ही अलग सा आता है। तो ज़ीरा और काली मिर्च को मैंने लगभग दो सेकेंड नहीं, दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे अच्छे से भून लिया ताकि ज़ीरा का अच्छा कलर आ जाए। और ये जो प्रोसेस है ना, हमें एकदम स्लो फ्लेम पे करना है। हाई फ्लेम पे ज़ीरा जो है ना वो जल जाएगा और अच्छा कलर नहीं देगा। स्लो फ्लेम पे पेशेंस के साथ आराम से हम इसे भूनेंगे ताकि इसमें से हल्की हल्की से अरोमा खुशबू आने लग जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पे मिक्सर के जार में जीरा और काली मिर्च को निकाल लिया है। अब मैं इसे ठंडा होने देती हूँ, उसके बाद मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। सेम पैन में मैंने दो चम्मच घी ऐड किया है, आप ऑयल वगैरह में भी बना सकते हैं। दो चम्मच घी ऐड करने के बाद जब घी अच्छे से मेल्ट हो गया तो मैंने इसमें आधी चम्मच ज़ीरा ऐड कर दिया और ज़ीरा ऐड करने के बाद मैंने ज़ीरा को थोड़ा पका लिया। फिर जो आलू कट करके रखे थे वो मैंने पैन में ऐड कर दिया है। और अब हमें इस आलूओं को ना अच्छा गोल्डन रेड करना है। थोड़ा थोड़ा हम हल्का हल्का इसे चलाते रहेंगे और अच्छे से आलू को हम पका लेने दे, पकने देंगे। आलू को आप जितना रेड करेंगे ना, जितना अच्छा ज़्यादा अच्छे से पकाएँगे उतना ही ये क्रिस्पी होगा और आलू का फ्लेवर उतना ही ज़्यादा टेस्टी आएगा। ज़ीरा आलू वाले मतलब ज़ीरा वाले जो आलू होते हैं ना, इनके आलू थोड़े क्रिस्पी ही अच्छे लगते हैं, थोड़े रेड ही अच्छे लगते हैं। आलू यहाँ पे मेरे पक रहे हैं, तब तक मैंने फ्रिज में से धनिया निकाल लिया, साथ में मैंने तीन हरी मिर्च ले ली है। तो सबसे पहले धनिए को मैं थैली में इस तरह से करके रखती हूँ जिससे ना धनिया हमेशा फ्रेश बना रहता है। और यहाँ पे आप देख पाते हो कि धनिया को मैंने बहुत अच्छी तरह से धो लिया है और धोने के बाद में मैंने यहाँ पे जो तीन मिर्ची ली थी ना, मिर्ची को मैंने बीच में से स्लिट करके आलूओं में ऐड कर दिया है। अगर आप तीखा थोड़ा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसमें काली मिर्च भी ऐड की है, काफ़ी ज़्यादा ऐड करने वाली हूँ मतलब आपने देखा। तो जिससे थोड़ा तीखा फ्लेवर आएगा तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के मिर्ची थी जो थोड़ी कम तीखी है, वो मैंने ऐड कर दिया है। साथ में मैंने यहाँ पे धनिया को भी अच्छे से धो लिया है, इसे कट करके इसे भी हमें आलूओं में ऐड करना है। तो सबसे पहले मैं इसे कट करके साइड में रख देती हूँ और आलू को मैं अच्छी तरह से पका लेती हूँ। तो आप यहाँ पे देख पाते होंगे कि आलू हमारे कितने अच्छे से क्रिस्प हो रहे हैं, एकदम रेड रेड हो रहे हैं। तो अगर आप हाई फ्लेम पे आलू को थोड़ा सा मिक्स करेंगे, फिर छोड़ देंगे, फिर मिक्स करेंगे ना तो इस तरह से आलू ना अच्छे गोल्डन रेड हो जाते हैं और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। यहाँ पे जो ज़ीरा और काली मिर्च को मैंने भुना था, उसका पाउडर बना के ऐड कर दिया। साथ में मैंने यहाँ पे धनिया के पत्ते भी ढेर सारे ऐड कर दिए हैं और मिर्ची भी मैंने इसमें ऐड करी दी थी। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हमें इसमें नमक भी ऐड करना है। वैसे ये जो रेसिपी है ना, मैं नवरात्र व्रत के लिए बना रही हूँ तो मेरी मम्मी व्रत में नींबू नहीं खाती है तो मैं इसमें नींबू वगैरह नहीं डाल रही हूँ। अगर आप नॉर्मल डेज़ पे बना रहे हैं ना तो थोड़ा सा आप अमचूर पाउडर या नींबू भी ऐड करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पे मैंने नींबू और अमचूर पाउडर दोनों भी ऐड नहीं किया क्योंकि मम्मी मेरी नहीं खाती हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सेंधा नमक, जो व्रत वाला नमक होता है, वो ऐड कर दिया। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया, फिर से थोड़ा सा हरी धनिया का पत्ता डाल करके अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया और ढक दिया। ढक करके स्लो फ्लेम पे लगभग दो से तीन मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी और अच्छे से मैं इसे पकने दूँगी। तब तक मैंने अपना किचन काउंटर क्लीन कर लिया है और जो कि थोड़ा सा मैशी हो गया था। और इसके बाद ही जो मूंगफली के दाने को मैंने ड्राई रोस्ट करके रखा था ना, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया और अच्छे से मिक्स कर लिया। वैसे ये रेसिपी है बहुत ही छोटी सी, लेकिन मैंने इसे कुछ अलग तरीके से शूट किया, जिसकी वजह से ये थोड़ी सी लॉन्ग हो गई है। तो I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। और इसी तरह से मैं आगे रेसिपी शूट करूँ या नहीं, रिकॉर्ड करूँ या नहीं, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे मेरे जीरा वाले व्रत के आलू रेडी हैं। मैंने मम्मी के लिए बनाया है थोड़ा सा कुकुम्बर वाला रायता जो काकड़ी होता है ना, खीरा, उसका रायता। साथ में मैंने यहाँ पे ज़ीरा वाले आलू बनाए हैं और इसके ही साथ में मैंने एप्पल रखा हुआ है। तो ये आज का व्रत का जो नाश्ता है ना, मम्मी का फलाहार, ये बन के तैयार है। तो आप भी ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। दही के साथ इन आलू का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। और मैंने रायता बनाया है यहाँ पे कुकुम्बर वाला, तो ये और भी टेस्टी बना है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye.